हर तरफ एक ही गूंज है, जन जन की यही पुकार।
नववर्ष 2024 में राजनीतिक चेहरों की भविष्यवाणी। क्या कहती है राजनेताओं की जन्म कुंडली और राशि? 2024 में क्या होगा इन नेताओं का राजनीतिक करियर? नए साल में कौन से नेता के सर पर सजेगा ताज और कौन से नेता से छिनेगा उनका सिंहासन? कौन करेगा जनता के दिल पर राज और किस नेता को नकार देगी पब्लिक? कौन बनेगा राजा और कौन होगा रंक? देखिए देश के सबसे बड़े नेताओं पर सबसे बड़ी भविष्यवाणी सिर्फ NMF news पर।
गुजरात से लेकर के उत्तर प्रदेश की तरफ उनका जो रथ चला, तो मोदी की कुंडली है, मोदी का चेहरा है, तभी जीत है। कैसे मोदी जी पीछे रह सकते हैं और कैसे मोदी जी का नाम पीछे रह सकता है? इतना मत उकसाइए कि लोग लंका तक साम्राज्य विस्तार करने का विचार कर लें। विपक्ष के जितने भी नेता हैं उनमें से किसी की कुंडली ऐसी नहीं है जो आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की कुंडली को टक्कर दे सके। आना इन्हीं को है राजगद्दी पे, राज सिंहासन पे, तो कोई अलायंस बना ले।
एक अकेला कितनों को भारी पड़ रहा है।
मोदी पर हो गई तीन बड़ी भविष्यवाणी, सुनकर विपक्ष के उड़ गए होश। सेट हो गया 2024 का गेम। ना मोदी हारे हैं ना हारेंगे। नास्त्रेदमस ने जो की थी भविष्यवाणी, इसका एक पन्ना आज बाबा खोलेंगे। 2024 में ही तय हो जाएगा 2047 तक का रास्ता। तीन राज्यों में जीत के पीछे PM Modi का प्लान नास्त्रेदमस की भविष्यवाणी से।
नमस्कार, मैं हूं KHUSHBOO RAI, आप देख रहे हैं NMF news. अलग अलग राज्यों में विधानसभा चुनाव हो रहे थे और पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव के नतीजे सामने आ चुके हैं। तीन राज्यों में बीजेपी ने बम्पर जीत हासिल की है। जब एग्जिट पोल सामने आया था तब हमने देखा था कि इन तीनों राज्यों में कांग्रेस जीतने वाली है, लेकिन जैसे ही रिजल्ट सामने आए सबको चौंका दिया इस रिजल्ट ने।
जी।
आज उस रिजल्ट के बाद जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि चारों तरफ मोदी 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 सुनने को मिल रहा है, राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, छत्तीसगढ़ हो, ये मोदी मय हो चुका है। एग्जिट पोल पर क्या मोदी की कुंडली भारी पड़ गई? क्या मोदी को जिस तरीके से हम जानते हैं कि वो काफ़ी लकी है और वो इंडिया के लिए भी काफ़ी ज़्यादा लकी माने जाते हैं, क्या वो मोदी मैजिक भारी पड़ गया? आज इसी के बारे में जानेंगे। हमारे साथ मौजूद है Aacharya Rakesh Chaturvedi जी।
जी।
बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
जी। नमस्कार खुशबू जी, नमस्कार दर्शकों।
और मैं इंट्रोड्यूस कर रही थी खुद को और उस टाइम ही बता रही थी कि किस तरीके से मोदी मैजिक जो है हर तरफ देखने को मिल रहा है।
जी।
मध्य प्रदेश की बात कर ले, राजस्थान की बात कर ले, छत्तीसगढ़ की बात कर ले, तीनों ही राज्यों में बीजेपी अपना परचम लहरा चुकी है। सर आपको याद होगा जब एग्जिट पोल सामने आए थे, मुझे लगता है कि काफ़ी लोग मायूस हो गए थे जब उन्हें ये चीज़ लगा कि विधानसभा में बीजेपी हारने वाली है, वो भी तीन बड़े राज्यों में, जो कि एक लिटमस पेपर कहा जा रहा था कि लोकसभा का ये लिटमस पेपर रहेगा, लिटमस टेस्ट रहेगा।
जी।
लेकिन जैसे ही रिजल्ट आए, मतलब सबको चौंका दिया उस रिजल्ट ने। तो क्या हम मान सकते हैं कि एग्जिट पोल पर मोदी का जो लक है या फिर मोदी का जो मैजिक है या मोदी की जो कुंडली है वो भारी पड़ गई?
देखिए खुशबू जी, बहुत अच्छा प्रश्न है और वर्तमान समय में देखा जाए जो राहु केतु की गोचर की स्थिति है, वर्तमान समय की थोड़ा सा गोचर मोदी जी की कुंडली पर तो लगभग हम लोग काफ़ी बार चर्चा के सबको रटी हुई है कि वृश्चिक लग्न की कुंडली है, मंगल चंद्रमा विपरीत राजयोग में है और शनि शुक्र की दशम भाव में युति है, शत्रुहंता योग निर्माण करें। लेकिन इससे हट करके जैसा कि कई बार हमने NMF news के लिए भी पिछले कई डिस्कशन में कहा है, हालांकि हम इसको थोड़ा सा गलत मानते हैं, हमने कई बार कहा भी है कि मोदी की जगह क्षेत्रीय नेताओं की तुलना कुंडली की होना चाहिए क्षेत्रीय चुनाव में। लेकिन एक शब्द जो आपने भी सुना होगा और हम सब सुन रहे हैं कि मोदी है तो गारंटी है, ठीक है।
हम्म। मोदी है तो गारंटी है।
तो मोदी की कुंडली है, मोदी का चेहरा है, तभी जीत है। मुझे लगता है कि बाकी सब नीतियों को, सारे ग्रह दशाओं को मोदी की कुंडली का वह विपरीत राजयोग और साथ ही साथ शत्रुहंता योग। अब शत्रुहंता योग क्यों प्रभावी है खुशबू? क्योंकि इस समय वर्तमान में अब आप देखेंगी शनि मार्गी हो चुके हैं और शनि ही जो है शुक्र के साथ शत्रुहंता योग में दसम भाव में निर्माण करके बैठे हैं।
हम्म। जी।
और साथ ही साथ देखिए कि इस पूरे इन पांच राज्यों के चुनाव को खुशबू जी सीधा सीधा विपक्ष ने ही नारा दे दिया कि 2024 का ये प्री प्रीलिमिनरी एग्जाम्स है, प्री बोर्ड है, तो प्री बोर्ड का नाम जैसे ही दे दिया तो सीधा 2024 की कुंडली कनेक्टेड हो गई मोदी जी के साथ।
हम्म। हाँ, बिल्कुल। कनेक्टेड हो गई, बिल्कुल।
और 2024 यानी कि आठ का अंक, शनि का अंक, कैसे मोदी जी पीछे रह सकते हैं और कैसे मोदी जी का नाम पीछे रह सकता है। तो बिल्कुल सही कहा आपने, सारे राजनीतिक जो गणनाएँ थी, जो प्री पोल्स थे, सभी तरह के विशेषज्ञों विशेषज्ञों का जो आकलन था वह सब फेल कर चुकी है मोदी जी की कुंडली।
हम्म।
और अभी भी राष्ट्र में अगर देखा जाए तो राष्ट्रीय लेवल पर, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर इनसे मजबूत राजयोग की कुंडली किसी की भी नहीं है।
हम्म।
खुशबू,
राजयोग की बात कर रहे थे और राजयोग को लेकर के ही अब आगे का मेरा सवाल रहेगा आपसे, क्योंकि अभी हम हिंदी बेल्ट की बात कर रहे थे, देख ले तो मैक्सिमम राज्यों में बीजेपी अपना परचम लहरा चुकी है।
जी। जी। बिल्कुल।
अगर उत्तर भारत की बात करें तो वो मोदी में लगभग हो चुका है।
जी।
अब क्या लगता है कि दक्षिण की बारी है? जिस तरीके से राम मंदिर एक बहुत बड़ा मुद्दा था बीजेपी के लिए और बीजेपी के हर एक नेता, हर एक कार्यकर्ता, आप छोटे स्तर से देखिए, बड़े स्तर तक देखिए, हर कोई राम मंदिर का मुद्दा भुनाते आए हैं और कहीं ना कहीं वो उनके लिए काम भी आ जाता है। मोदी जी के लिए भी ये बहुत बड़ा मुद्दा है कि हाँ, उन्होंने अयोध्या में राम मंदिर बनाने, मतलब बीजेपी के राज्य में ये ये हो गया।
जी।
अब दक्षिण का क्या लगता है कि अब दक्षिण से अगर शुरुआत करेंगे तो क्या वो रामेश्वरम होगा? क्योंकि राम राम करते ही दिखते हैं हमें मोदी जी।
देखिए देखिए अब तो कुछ राम भक्त तो इस पर आपके प्रश्नों से लंका तक पहुँच जाएँगे, तो इतना मत उकसाइए कि लोग लंका तक साम्राज्य विस्तार करने का विचार कर लें। लेकिन इस पे बहुत अच्छा प्रश्न है खुशबू जी आपका, और इस शूट से पहले, शो से पहले हमारे एक परम मित्र हैं, वो चर्चा भी कर रहे थे, तो क्या शिव को पकड़कर अब रामेश्वरम तक जाने, क्योंकि वहाँ पर राम और शिव, रामेश्वरम, राम और शिव दोनों एक साथ मिल रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म
लेकिन खुशबू जी एक चीज बता दें आपको कि कई बार हमारी कुंडली मजबूत तभी होती है जब उस स्थान, उस भाव पर हमारा बल मिलता है। तो इसी तरीके से मोदी जी की कुंडली में जो राहु की स्थिति है, देखिए राजयोग कौन देता है, राजनीतिक राजयोग, इसको समझिएगा दर्शकों कि शनि और राहु दो ही राजयोग देते हैं, और शनि जब राजयोग देता है तो वह जो है विशेष रूप से अगर देखा जाए तो दक्षिण भारत की जो कुंडली है वह राहु प्रधान के साथ साथ केतु प्रधानता में है, क्योंकि वहां धार्मिक कट्टरता शायद हमसे ज्यादा है, वहां के लोग अपने धर्म अपने प्रभाव को लेकर ज्यादा कट्टर है।
हम्म।
अब यहां पर मोदी जी की कुंडली की अगर चर्चा करें तो शनि शुक्र की स्थिति है जो शत्रुहंता योग दशम भाव का है, और मंगल चंद्रमा जो है वह लग्न में है।
हम्म।
ऐसी स्थितियों में कोई हमें दूर दूर तक संभावना नहीं दिखती है। दूसरा एक मूल कारण है जो गुजरात से लेकर के उत्तर प्रदेश की तरफ उनका जो रथ चला, और विशेष रूप से वाराणसी का जो स्थान है, शिव स्थान है, कहते हैं कि वाराणसी में जो भगवान शिव का जो प्रतिबिंब है वह धरा पर राज सुख प्रदान करने वाला रूप है।
हाँ।
तो हमें नहीं लगता कि भविष्य में मोदी जी वाराणसी को छोड़ पाएंगे। वैसे तो उनका लक्ष्य बहुत दूर तक है, वो कहते हैं कि धर्म का विस्तार किया जाए, धर्म को स्थापित किया जाए, तो साउथ तो रहेगा ही।
लेकिन लेकिन आचार्य जी, यहाँ पर आप जैसे बोल रहे थे कि साउथ जो है अभी वो मोदी के योग में नहीं आ रहा है, क्योंकि आप उसके पीछे की वजह बता रहे थे।
जी।
लेकिन अगर तेलंगाना की बात करूं, पिछले विधानसभा चुनाव में तेलंगाना में एक सीट था बीजेपी के पास, और इसी विधानसभा की बात करें तो आठ सीट है अब बीजेपी के पास।
जी। जी।
तो क्या वो धीरे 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 वो ग्रह जो है वो मोदी जी की तरफ, वो राज योग जो उधर दक्षिण के तरफ वो शिफ्ट हो सकते हैं?
देखिए, दक्षिण भारत की जो जैसा कि कुंडली हमने बताया आपको कि दक्षिण भारत जो है वह राहु प्रधान है, राहु की प्रधानता दक्षिण में बढ़ जाती है, इसीलिए वहां देखेंगे कट्टरता हर तरीके की, चाहे धार्मिक हो चाहे व्यक्तिगत हो, वहां कट्टरता बहुत ज़्यादा है और वहां पर जो कट्टरता है वह एग्रेसिव राजनीति का है।
हम्म।
और मोदी जी का जो प्रभाव शुरू से आपने देखा है वह बहुत ही शांत शालीन प्रभाव इनका रहा है। तो राहु प्रधान कुंडलियां वहां पर सक्सेस होंगी, जो आगे शायद आप हो सकता है कि उनकी भी कुंडली लें, लेकिन हिंट दे देते हैं कि राहु प्रधान कुंडली जैसे कि हमारे योगी जी हैं या कोई और शायद ऐसा संत निकले जो एकदम से राहु प्रधान कट्टरता का नेता हो, वह वहां पर प्रभाव, देखिए बीजेपी का प्रभाव बढ़ेगा, लेकिन मोदी जी की अभी कुंडली ऐसी नहीं है, मोदी जी की कुंडली इतना सपोर्टिव साउथ को लेकर के नहीं है कि जो वहां पर एक तरफा राजयोग दिला दे।
हाँ। साउथ को लेकर नहीं है, लेकिन कोई और नेता हो सकते हैं, लेकिन कोई और नेता वहां पर आगे बीजेपी को बढ़ा सकते हैं।
बिल्कुल एक तरफा राजयोग दिला, बिल्कुल खुशबू, बिल्कुल
बिल्कुल। अब इस बारे में बात करते हैं कि इंडिया अलायंस को लेकर के, और इंडिया अलायंस जब बना था तो सीधा उनका ये कहना था ये इंडिया वर्सेस मोदी है, उनका बीजेपी NDA नहीं था, उनका सीधा कहना था कि ये इंडिया वर्सेस मोदी है।
जी। जी।
तो अब क्या लगता है कि मोदी ये इंडिया अलायंस के जितने भी नेता है, उनके जितने भी प्रमुख नेता है, जितने भी संयोज, संयोजक बन रहे हैं, उन सब पर मोदी की कुंडली, मोदी का राजयोग भारी पड़ रहा है?
देखिए, वर्तमान समय में अब अगर देखा जाए तो क्योंकि इंडिया अलायंस की आपने बात किया है, मैं इंडिया इसलिए नहीं बोला क्योंकि बीजेपी ने ही उसको कह दिया कि वो इंडी है, इंडिया अलायंस है। तो अब मैं कहता हूं कि मोदी जी की जो कुंडली है, क्योंकि जब लोकसभा की बात करते हैं तो हम सीधा देश के पीएम की कुंडली का कंपेयर करते हैं कि कौन उस लायक है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो अभी वर्तमान में विपक्ष के जितने भी नेता हैं उनमें से किसी की कुंडली ऐसी नहीं है जो आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की कुंडली को टक्कर दे सके।
हम्म।
पहली चीज। दूसरी चीज कि शनि का वर्ष है, वर्षांक जो है 2024 का, वो शनि प्रधान है और शनि दशम भाव में है, शुक्र के साथ प्रबल शत्रुहंता योग बना रहा है।
हम्म।
2024 में विषम से विषम परिस्थितियां आ जाएं फिर भी मोदी को कोई हटा नहीं सकता है। आना इन्हीं को है राजगद्दी पे, राज सिंहासन पे, तो कोई अलायंस बना ले। कई बार हमने सुना है कि वो हम लोगों की लोक कथाओं में है कि झुंड बनाकर कई बार कमजोर जो जानवर हैं वो भी शिकार कर जाते हैं शेर का, लेकिन यहाँ वह संभव नहीं होगा। नाम इसलिए नहीं ले रहा हूं क्योंकि शायद उचित नहीं लगता है। तो अभी कुंडली मजबूत है और अभी मोदी जी की कुंडली उस शेर के समतुल्य है कि जो कि सिर्फ दहाड़ दे तो जंगल शांत हो जाए, उस स्तर का है।
बिल्कुल, तो ये हमारे साथ आचार्य जी मौजूद थे और Prime minister नरेंद्र मोदी को लेकर के काफ़ी कुछ अहम बातें बता रहे थे, राजयोग उनके कैसे हैं और किस तरीके से 2024 में वो वापस आने वाले हैं। कहीं ना कहीं इनके तरफ से ये तय माना जा रहा है। खैर, देखने वाली बात होगी कि 2024 में इनकी बातें कितनी ज़्यादा सत्य होती है। और ऐसे ही अलग-अलग नेताओं के बारे में जानने के लिए कि उनकी कुंडली कैसी है, 2024 में उनकी कुंडली उनको राजयोग दिलाएगी, कितना प्रभाव प्रभावशाली है उनके लिए, ये देखने के लिए NMF news को आप सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।
जी।